आई आपका स्वागत है आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ डिप्रेशन ड्यू टू ब्रेक अप पेशेंट स्टडी एक लड़का आज ही मेरे पास में आया अपने माबाप के साथ में आया था आई टी इंजिनियर हैं जबसे हो स्कूल में था तब से भी तो इसकी डूस ती लड़की में था और अच्छी दोस्ती थी दोन्हीं इंजिनियर बने बहुंआ अलग शित्र के और दोनों प्रेश्च ya जाब में Medien ऐ ती टी मगर दोनों काफी साल से एक दूसरे को जानते थे फैमिली जानती थी तो फैमिली के तरफ से भी बहुत ज्यादा कोई ऐसा अपोजिशन नहीं था और वो ऐसा उनका तय था कि आगे चल के अपने को शादी करनी किये मगर यह जो लड़का था इसका ऐसा हो गया कि वह जो लड़की है उसका बीएवियर उसको कुछ तभी अलग दिखने लगा और एक दिन लड़की ने उसको बोला ही कि मुझे आप से शादी करनी नहीं है और मुझे तो यूएस में जाने का है तो इसको एकदम अचानक यह हो लग अरहिए असगर के वह जाने का है था कि मुझे यूएस जाना है और वहां सेटल होना है और मैं तो इकजाम भी दिया हूं यूएस जाने के लिए को और एक अच्छे कंपनी में मुझे ऑफर भी आ सकती है और मैं यूए जाओंगी फिर उसको मालूम पड़ा कि यह क्या हो रहा है अचानक उसको यह मालूम पड़ा कि यह कभी-कभी लड़की गुसा भी करती है अचानक कभी-कभी ऐसी भावनाओं में आके कुछ बोल भी देत और जब वह नहीं बोल रही तो जबर दस्ति करने मतलब नहीं मगर यह तो बहुत डिप्रेशन में चले कई कि ऐसा कासा नहीं बोल रही है फिर उसको यह भी मालूम पड़ा कि वह लड़की और किसी के प्यार में है और और भी डेटिंग इसको भी कर रही है तो उसको फिर आप धका बैट कि है करें कि हो रहा किया इस विए तो महाप अब इसको समझा रहे है और बोल रहे हैं वह बोल रहे हैं जाने का नहीं था कभी उसने प्लैन भी नहीं किया तो तो यह रहना था माबाप के पास में अच्छी कासी नोकरी भी मिल गई थी तभी तो इस सवाल ही जाने का मगर जब उसने यह भी मालूम पड़ा कि कोई लड़के के साथ में है तभी उसने उसको माफ करें ठीक है वह चलता है सकते हैं फ़ैसी कैसी बरताओ ड़की मरत करें और मेरी क्या गलती होगए हैं कि मेरी एसी क्या किया कि उसने मुझे ठुकरा दिया वह वाट्स तो बहुत चैटिंग कर रहे हैं मगर अभी वो लड़की ने मना कर दिया उसके साथ में मिलने के लिए और वो लड़को तो फ्लाय करना है जल दिस से जल दिए अब इसका सब बढ़ता हो देखके मावाद चिंचित होगे कि इसका करना क्या रोज रोता है कंपनी में जाता है क कंपनी से को इसी प्रोबमण नहीं है मकर अभी करना क्या है मैं आधे अब यहापको नसीबवान समझ ये आपको पहले मालूं धळा अभी E कितने दिन रहने का है, और एडी तीन मेने तो हो गए, मेरे पास में आये तो, वालबी तीन मेने तो हो गए आप दुखियो, खाना खाना बन, बजन कम हो रहा है, नीद नहीं आ रही है, रोना धुना चाल गए रोच, सुसेड की विचार आ रहे, अभी आपको यह कितने दिन चलाने का है, मेहना चलाने का है, छे मेहने चलाने का है, तो आप तो ठीक होने वाले ही पक्के, आपको क्या करना है, यहां रोते बहटना है कि कुछ जिन्दगी बनाने का है, आपको क्या संभावना दिख रही है, तो उसके तीन-चार सेशन में लिए कॉंसिलिंग में उसको यह समझ में आया कि जो हो गया वो पास्ट है उसका अभी कुछ नहीं कर सकते अतीत में रखो और अभी क्या संवाना निर्मान कर सकते वो देखो उसको कॉंसिलिंग किया कि चलो अच्छा है आपने तो सेलिब्रेट करना चाहिए कि शादी के पहले सब मालूम बढ़ा ऐसा लफड़ा है कुछ ऐसे सॉब्साइंस रहते हैं सॉब्साइंस सॉब्साइंस बारी किसे कुछ रहता है कि ऐसा लगता है कि व्यक्ति का बेहईवियर वो कुछ तभी गड़बढ है मगर उसको पकड़ सकते नहीं कि कि यह प्राब्लम है यह साइकोसिस है यह पकड़ नहीं सकते मगर तक कुछ तभी गड़बढ है तो चलो कुछ तभी गड़बढ है आपको आज ही दिख गई आगे चलके पताने क्या होंगा तो हो सकता है कि फुलफलेच पुरा साइकोसिस देवलब हो जाएंगा मालूम न हुआ हुआ है और अब सम्मौणों की निर्मीतिया करते हो उसे सम्मौणा निर्मान करते हो श्यूंट मालूमाइ करते चलो स्याख्रों क्या कररें डिख कमिटमेंट में बहुत बटी तनखा-मैंटिश को करना है मृसी सिकम करना ढ़ना persist बर्श सब्दाइक कारें एक दिन दुखी rahain कि छे महींने दुखी रहा है च्만 आपका है यह मेरे को समझ में आ गया मने डिन हो गया वह ऑद अभी मैं सब यह ड्राप कर रहा हूं और उसको एक्नॉलेज कर रहा हूं कि यह जो है वह भी है वट इस सो और अभी मैं इसको नया निर्मान मेरे जिन्दिका करूंगा जो गया उसको अतीद में डाल दोंगा ऐसा बोलकि उसने मेरा कोचिंग का जो था उसको समाप्त करके वह जैसे कभी सारे लोग है कि जो आजकल मतलब डेटिंग तो बहुत कॉमन हो गया वाइफ्रेंट गल्फ्रेंट वह एकदम नॉर्मल कोई प्राब्लम है उल्टा ऐसा है कि आपको बाइफ्रेंट या गल्फ्रेंट नहीं है तो लोग समाई लोग ऐसा समझते कि बहुत ही बैक ही जारें किसके साथ मतलब भूमर के उनके उमको आपना बने मोबेल को है कौन सबस्ट आरें उसमें कौंन के दोस्ट है जाना चैटिंग क्या कर रहें नेट कितना समय गमार है क्या कर है वो देखना पड़ेंगा और नहीं तो फिर आपका बच्चा आपके हाथ से कब निकल की बात कर रहा था कुछ जीवन में रहा नहीं है तो मैंने पेरेंट्स को भी बोला कि तभी इसके उपर ख्याल रखो अब्ज़र करो ताकि अपन एक जिन्दीकी का सवाल है आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो जरूर शेयर करो सब्सक्राइब करो लाइक और थैंक्यो ब कर दो